WhatsApp course के इस वीडियो में आज आप सीखेंगे Wati API Account में कैसे आप Multiple Users को ऐड कर सकते हैं। Step by step practical tutorial है, एंड तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप WhatsApp का एक भी कोर्स का वीडियो मिस ना करें, साथ के साथ आने वाले नए कोर्सेज भी मिस ना करें। एक इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों, अगर आप live practical hybrid advance digital marketing course with artificial intelligence and prompt engineering सीखना चाहते हैं तो आप हमारे दिए हुए नंबरों पे WhatsApp या Call कर सकते हैं। साथ के साथ आप अपने बिजनेस को अगर डिजिटल लेकर जाना चाहते हैं, उसके लिए आप हमारी प्रोफेशनल Digital Marketing Services लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप हमारे दिए हुए नंबरों पे Call कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी मैं इंक्वायरी फॉर्म और नंबर्स दे दूंगा, आप ये कंटेंट, ये वीडियो देखने के बाद हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं।
सो गाइस, WhatsApp Marketing के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम जानेंगे कि how to add multiple users in Wati. अब गाइस, हमने पिछली वीडियोस में Wati के कुछ बेसिक सेटिंग्स को सेटअप किया था सो that कि हम Wati का जो अकाउंट है इनिशियली यूज कर पाए, राइट। अब उसमें यूजर्स ऐड करना भी या फिर Multiple Users ऐड करना और उनको रोल असाइन करना भी एक इनिशियल लेवल का पार्ट है, ठीक है। तो वही चीज़ इस पर्टिकुलर वीडियो में जानेंगे कि किस तरीके से हम Multiple Users को ऐड कर सकते हैं हमारे Wati Account के अंदर, ठीक है। तो डायरेक्टली चलते हैं हमारे Wati Account में एंड सीखते हैं। So guys, as you can see, हम अपने जो डेमो अकाउंट हमने क्रिएट किया था उसके अंदर आ चुके हैं। यहाँ पे अब सिंपली आपको जाना है, जैसे कि यहाँ पे टीम इनबॉक्स के अंदर है अभी हम, ठीक है। यहाँ पे जो जैसे ही आप लॉगिन करते हैं डेमो अकाउंट को या नॉर्मल अकाउंट को भी आप लॉगिन करेंगे, जो, अ, पेड अकाउंट होता है बेसिकली, तो आप सीधा टीम इनबॉक्स के अंदर ही यहाँ पे आते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे अब हमें सिंपली मोर ऑप्शंस पे क्लिक करना है। मोर पे जाके थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे दिखेगा आपको यूजर मैनेजमेंट। जब हम इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमको जो बेसिक हमारा अकाउंट होल्डर है, जो हमारा मेन यूज़र है, वो आपको दिख जाता है। एंड अगर आप चाहें तो यहाँ पे Multiple Users ऐड कर सकते हैं ऐड यूज़र पे क्लिक करके, ठीक है। अब जैसे ही आप यहाँ पे ऐड यूज़र पे क्लिक करेंगे, यहाँ तो बेसिकली आपको ऑप्शन नहीं मिलता because this is the demo account and यहाँ आपको कोई ऑप्शन नहीं मिलता। बट अगर मैं आपको जो ओरिजिनल अकाउंट होता है, अगर आप इसको अपग्रेड करते हैं और रियल अकाउंट में जाते हैं तो किस तरीके से आपको ऑप्शन मिलते हैं, तो उसके लिए बेसिक सेम वही ऑप्शन, ये मैंने जो हमारा अपग्रेडेड अकाउंट है उसमें लॉगिन कर लिया है। यहाँ मोर पे जाएंगे, यूज़र मैनेजमेंट में जाएंगे, यहाँ पे आपको ऐड यूज़र का ऑप्शन दिख रहा है। अब जैसे यहाँ क्लिक करते हैं आप, तो यहाँ पे आप उसका जो भी यूज़र आपको ऐड करना है उसका नाम डालेंगे, लास्ट नेम डालेंगे। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ एग्जाम्पल, डेमो डेमो, मैं यहाँ डेमो डेमो डाल रहा हूँ फिलहाल के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ईमेल डालना है, तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ फिलहाल के लिए demo at the rate Gmail dot com, ठीक है। अब आप एक बार ईमेल कंफर्म करेंगे एंड जैसे बेसिकली आपको कंफर्म करना पड़ेगा, ईमेल कंफर्म पे यहाँ टिक करेंगे। यहाँ पासवर्ड जो है आपको वो डालना है जो आप अपने उस यूज़र को शेयर करना चाहते हैं जिसको ये अकाउंट प्रोवाइड कराएंगे आप, बेसिकली जिसका ये यूज़र अकाउंट आप बना रहे हैं, ठीक है। तो वो क्या होगा, वो यूज़र जो है जिसको आप अकाउंट प्रोवाइड कराने वाले, वो इस ईमेल से एंड इस पर्टिकुलर पासवर्ड से ही लॉगिन कर पाएगा। तो आप कुछ भी जो आपको पासवर्ड ठीक लगे आप डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं यहाँ पे कुछ भी डाल देता हूँ फिलहाल के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको फ़ोन नंबर डालना है, फ़ोन नंबर भी हम फिलहाल कुछ डेमो डाल देते हैं। एंड ये सारी चीज़ें बेसिकली जो ईमेल है एंड फ़ोन नंबर कंफर्म करने के बाद यहाँ पे आपको रोल डिफाइन करना है। अगर नहीं करेंगे तो एज अ बाय डिफ़ॉल्ट जो एडमिनिस्ट्रेटर इसको एक्सेस मिल जाएगा इस पर्टिकुलर अकाउंट को, ठीक है, इस पर्टिकुलर ईमेल को, राइट। तो आपको यहाँ पे अगर अपने हिसाब से रोल डिफाइन करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे ब्रॉडकास्ट मैनेजर है जो सिर्फ ब्रॉडकास्टिंग देख पाएगा। ब्रॉडकास्टिंग मीन्स जो बल्क मैसेजिंग वाला फीचर होता है उसको ब्रॉडकास्टिंग कहते हैं, ठीक है। तो वो सिर्फ ब्रॉडकास्टिंग वाली चीज़ें देख पाएगा। एक टेम्पलेट मैनेजर होता है जो सिर्फ टेम्पलेट्स को मैनेज, यानी जो मैसेजेस होते हैं उनको मैनेज कर पाएगा। Then contact manager, operator, developer, dashboard viewer जो सिर्फ डैशबोर्ड देख पाएगा, डेटा देख पाएगा क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। देन बिलिंग मैनेजर जो सारी बिलिंग को हैंडल कर पाएगा। देन ऑटोमेशन मैनेजर, इस हिसाब से सारे आप मैनेजर्स सेट कर सकते हैं। अदरवाइज आप चाहें तो उसको एडमिनिस्ट्रेटर भी बना सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें डेमो डाली है इसलिए मैं ये सेव नहीं करने वाला। नाउ यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली बात है, जब आप अपग्रेडेड अकाउंट लेते हैं तो आपको एक डिफरेंट लॉगिन आईडी मिलती है। यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है हमारी अलग से जो हमारे अपग्रेडेड अकाउंट की लॉगिन आईडी है, ठीक है। तो इसी लॉगिन आईडी के ऊपर ही वो जो ईमेल एंड पासवर्ड आपने सेव किया है वो लॉगिन हो पाएगा, और कहीं आप कोशिश करेंगे तो वो लॉगिन नहीं होगा, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे इस, जस्ट इसको कॉपी कर लेता हूँ, ये जो लॉगिन आईडी है, ये लॉगिन आईडी आपको wati की टीम प्रोवाइड कराती है। मैंने कॉपी किया इसको, मैं इनकॉग्निटो मोड खोल लेता हूँ, यहाँ पे मैंने इसे पेस्ट किया। अब जैसे मैं एंटर करूंगा यहाँ पे मेरे से वो ईमेल एंड पासवर्ड मांगेगा, ठीक है। तो अगर मेरे पास एक्सेस है, बेसिकली मेरे पास जो मैंने यहाँ पे रोल असाइन किया होगा तो ऑब्वियसली मैंने ईमेल एंड पासवर्ड सेव किया था, तो वो ईमेल एंड पासवर्ड मेरे को यहाँ सेव डालना है एंड लॉग इन कर लेना है, ठीक है। अब सेम अगर मैं आपको जो डेमो अकाउंट है हमारा वहाँ दिखाऊं तो वहाँ पे आपको इस टाइप की लॉगिन आईडी दिखती है, ठीक है, क्योंकि ये डेमो अकाउंट है तो यहाँ पे आपको दिखता है app dot wati dot I O, ठीक है। बट जब आप अपग्रेडेड अकाउंट में जाते हैं तो आपका जो यू बेसिकली जो आपका अकाउंट का यूआरएल होता है वो चेंज हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। मैं एक बार रिफ्रेश करके आपको दिखा देता हूँ।
तो ये हमारा अकाउंट का जो यूआरएल है, ठीक है। तो यही यूआरएल से जो हमारी टीम है या हम जो है लॉगिन कर पाते हैं, राइट। तो इस तरीके से आप wati के अंदर जो है मल्टीपल यूजर्स बना सकते हैं, मल्टीपल रोल्स असाइन कर सकते हैं एंड अपनी टीम के साथ जो है अकाउंट को शेयर कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को करते हैं यहीं पे रैप अप, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों अगर आप अपने बिजनेस के लिए प्रोफेशनल Digital Marketing Services चाहते हैं या आप चाहते हैं live practical advance Digital Marketing course with artificial intelligence direct live सीखना, तो आप हमारी वेबसाइट marketingfundas डॉट कॉम पर जा सकते हैं या हमारे दिए हुए नंबरों पे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैं महाबंडल कोर्स का लिंक दे रहा हूं जिसके अंदर 60 से भी ज्यादा हाई पेइंग स्किल्स हैं विद सर्टिफिकेशन, उसको भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं और जो भी स्किल आपको सीखनी है सीख सकते हैं। तो दोस्तों thank you for watching marketing fundas.